टोफो बैस को हैवे तो हैवे अधिले शौर्वें Euro J. अगर आपने koई भी हैवेवी शौर्फोर यूज करना या विडियो एटींग करना या अगर आपका बिल्ड पचाह सबाते है number four number four की बात करते हैं लेकि number four की बात करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ भी मैं आपको जितने भी laptop बताऊंगा वो video acting के लिए best होने वाले अगर आपने 4K भी try करना है आप कर सकते हो अगर आपने gaming करने है high graphic पी अगर आप gaming करना चाहते हो आप normally easily कर सकोगे प्लस भी अगर आपको office work के लिए चाहिए student हो पढ़ते हो पढ़ाते हो आपके लिए best deal होने वाले अगर आपने offline काम करना है जा classes बरह लगानी है अगर आपने online classes लगानी है आपके लिए भी बहुत अग्रे होने वाले है प्लस अगर आपने ऐसा creator काम करना है जाट ड्वाल्पर काम करना काम करना पड़ता है आपके लिए बहुत अगड़ा होने वाला है विकाज आपको trackpad यह हुआ है वह बहुत सही मिल जाता है प्लस इसके display quality बहुत अगड़ी है आपको HD ग्राफिक कार की बात करूँ आपको MX 350 2GB ग्राफिक कार मिल जाता है 8GB RAM मिल जाते आप 10th generation के साथ देखने को मिलगा तो specification के according देखा जाए laptop पूरा loaded देखती है को मिल जाता है मैं आपको main specification बता देता हूँ थोड़ी सी deeply बात कर लेते हैं वाई तो यह display की बातों को 14-inch Full HD display मिल जाती जो की anti-glate display अप पूर्शासर की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता है storage की बात करूँ आपको 8GB RAM मिल जाती प्रस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाती ग्राफिक कार की बात करूँ आपको NVIDIA MX 350 2GB देखने को मिल जाता है मैं notebook horizon के अभी मैं इसके minus point की भी बात कर लेता हूँ so that's why मैं इसको number 4 पर रखा इसका minus point सिर्फ यह देखने को मिलता है कि आपको 8GB RAM तो मिल जाती है लेकिन आपको upgrade करने का option नहीं मिलता so that's why मैं इसको number 4 पर रखा तो आप इस चीज़ को दियान में रखना कि आपको RAM upgrade करने का option नहीं मिलता जो की सच में एक minus point आज आता है तो आप देख लेना अगर आपको यह laptop जो है वो सही लगता है आप उसके और जा सकते हो गर आपकी कोई requirement है कि आपको 8GB RAM minimum बहुत है यार अगर आपको इतने ही मतलों सही लगती है तो आप इसके और जा सकते हो अगर आपको 8 GB RAM नहीं सही आपको कोई काम ऐसा है कि आपको 16GB RAM चाहिए अगर आपको 32GB RAM चाहिए तो आपके लिए यह laptop बिल्कुल भी नहीं बना इसलिए तो मैंने इसको number 4 पर रखा अभी आगे बात करते है number 3 की number 3 की बात करो number 3 पर यार मैंने रखा Acer Inspire 5 को सबसे पहले मैं आपको बता सब्सक्राइब की बातों को 40 इंच फूल एस्टी प्लस दिस्प्ले मिल जादी जो की आई प्रेस पैनल डिस्प्ले प्रसासर की बातों को आई 5 10th generation के साथ मिलता स्टोरिज की बात करूं आपको 8GB RAM मिल जाते एक्सपेंडेबल आप कर सकते हो पस आपको 512GB SSD देखने को मिल आपको यार आदा गंटा 40 मिनिर ऐसे लगते है लेकिने SSD में आपको यह चीजी नहीं देखने को मिलेगी जो की सच में SSD ही लेनी चाहिए अगर आप टाटा ज्यादा ट्रांसफर करते हो ग्राफिक काड़ की बात करूं आपको नवीड यह जीफो MX 350 देखने को मिलेगा उप स्पैसिफिकेशन में आपको बता दिये स्पायर 5 के भी अगर मैं स्पैसिफिकेशन के कोडिंग देखा जो तो बहुत ज्यादा सही है आपको 45 अंके बजिट से लेके 50,000 के बजिट तक यह लैप्टाप देखने को मिल जाते है तो अगर आपने आफिस बर के लिए चाहिए यह स्टुडेंट हो पड़ते हो पड़ाते हो अगर प्रोग्रामिंग करनाया कोडिंग करनेया को हैं को हांवीimaan करना चाहते रिए इस प्रहक करना मिल जाता है क् lows वैसे आपको ट्यॐ ग्राफिक घुह्याद कर सकते हो 17 जीबी मिल जाते है जिसको आप अपक्रभी करना जा अब आगे बात करते है नमबर टू की तो अभी बात करते है नमबर टू की लेकिन मैं आपको कहा देना जाता हूं नमबर टू एंड नमबर वान को मैंने कमपाइन कर दिया विक्रस दोनों ही लैप्टॉप जो वह एसर की आउर से ही आते है इस बजट रेंज में एसर बहुत अगर आपको गेमिंग डिजाइन चाहिए अगर आपको गेमिंग डिजाइन से मैंटर कुछ भी नहीं करता आपको स्पैसिफिकेशन लोड़ ड़ चाहिए कि अगर आपने कूई हैवी सॉफ्ट यूज करना है वीडियो आटिंग करना है आपके लिए बैस थोने बाला इस स पहले मैं गलत बोली लगा था आपके लिए बैस हो सकता है इस से नीट्रोफाइब आप जा सकते हो इस से नीट्रोफाइब के और वो बहुत जाता तगड़ा लैप्टाप है तो अगर आप वो गेमिंग करना जाते हो मैंने आपको बता दिया अगर आप काफी सबर के लिए इसको गलत भी नहीं कह सकता है इस चीज़ को आप द्यान में रखना प्रसेसर की बातों को आपको फिंगर परिंट वगरार भी देखने को मिलेगा बैटरी की बात करूं आपको शेवन आवर्स का बैटरी बैकप पर वाइड कर देता है प्राइस की बात करूं इसका इस सब्सक्राइब देखने को मिल जाएगा तो यह अभी बात करते हैं इस सब्सक्राइब के तो डिस्प्ले की बातों को 15.6 इंच फ्लेस्टी प्लस IPS पैनल डिस्प्ले मिल जाते है जो की 16 रिफ्रेश्ट के साथ आती है पर सासर की बात करूं इसमें भी आपको AMD Ryzen 5 देख का परवाइड कर देता है प्राइस की बात करूं आपको 57,000 के बजट में इस से नीट्रोफाइब देखने को मिल जाएगा तो यह मैंने आपको दोनों ही लैप्टॉप के बता दिये मुझे पता है मैंने जो आपको लैप्टॉप बताए उनका प्राइस जो है वो 50,000 से अगर आप एक्सटा पी कर सकते हो तो मैं आपको कहना चाहता हूँ आपके लिए यह दोनों लैप्टॉप बहुत अगड़े होने वाले अगर आप एक्सटा थोड़ा सा भी पी कर सकते हो तो आप एस से नीट्रोफाइब के और जा सकते हो अगर आपको गेमिंग डिजाइन को कहता विकज उतने प्राइज रेंज में लिनोवो बहुत अगड़ा कर रहा है लेकिन अगर आपका पड़िट फॉर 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 लैप्टाप बहुत ज्यादा तगड़े हैं तो यार अभी मैंने आपको टॉप फॉर लैप्टाप बता दिया जो कि आपके लिए पोफेट आपको इस पर यही पर हो जाती है खतम अगर आपको में फिच्जा लगी यार वीडियो को लाईक करेंगे